और सज्जनों, आप सभी का नव वर्ष में एक बार फिर से स्वागत है। आए आहा तो भैया आज से 2022 की शुरुआत हो चुकी है। तो भाई जब नए साल की शुरुआत हो गई है तो भैया नौ वर्ष के लिए हम आपको ये तो कह दें कि भाई हैप्पी न्यू ईयर। तो भैया नया साल आज से चालू हो चुका है और इस न्यू ईयर में भैया हम यही उम्मीद करेंगे इस नए साल से कि भाई ये जो नया साल है वो आप सभी के लिए शांतिदायक, सुखमय और उसके साथ भैया कहे तो कोरोना मुक्त होना चाहिए भाई ये साल। बहुत झेल लिया हम लोगों ने कोरोना को और भाई ये कोरोना इस साल किसी भी तरीके से इस दुनिया से रफा दफा हो जाए मेरे भाई। लेकिन ऐसा होगा कि नहीं इसकी जानकारी तो हमें है नहीं, क्योंकि भैया इन दिनों जो खबरें आ रही हैं उसको देखने के बाद तो ऐसा लगता है कि भाई 2022 भी जो है वो बहुत ही दुखदाई होने वाला है। और भाई इस रिपोर्ट को बताने से पहले मैं आप सभी से हाथ जोड़कर ये विनती करना चाहूंगा कि भाई लापरवाही बिल्कुल मत करिए, क्योंकि भैया इस वक्त जो खबरें आ रही हैं कोरोना को लेकर वो हम सभी के लिए भैया बहुत ही कठिनाई दायक साबित होने वाली है। तो दोस्तों आपको तो पता ही है कि आज एक जनवरी है और एक जनवरी को लेकर एक खबर इन दिनों काफी वायरल हो रही थी हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। और भाई वही खबर मैं आज आप लोगों के सामने रखने वाला हूं, क्योंकि भैया इस खबर को लेकर कुछ लोग मुझसे ये सवाल पूछ रहे थे कि भाई इतनी बड़ी खबर इन दिनों सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वायरल हो रही है और भाई आपने इस खबर पर अब तक कोई अपडेट नहीं दिया मेरे भाई। तो भैया कैसे दे दे अपडेट? हम वो भेड़ चाल का हिस्सा नहीं है कि किसी ने बोला मैं तो मैं भी बोलने लगूं मैं मैं मैं। भैया ऐसा ही हो रहा है इन दिनों, किसी ने भी कुछ बोल दिया तो भैया सब उसके पीछे लग पड़ते हैं कि भैया चलो इससे व्यू मिलता है तो हम भी बोल देते हैं। तो भाई ऐसा है कि इन दिनों बॉलीवुड के किंग खान को लेकर एक बहुत बड़ी खबर हम लोगों के सामने आई थी कि किंग खान से जुड़ा हुआ जो मूवी है ना, यानी कि pathan को लेकर ये बात कही जा रही थी कि आज pathan का कुछ आने वाला है मेरे भाई, लेकिन आया कहा नहीं ना। चलिए शुरू करते हैं अब इस रिपोर्ट को। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपके लिए लेकर आया हूं और एक खास रिपोर्ट जो कि जुड़ी हुई है बॉलीवुड के रोमांस के असली बादशाह यानी कि किंग खान Shahrukh khan की आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि भैया pathan से। तो दोस्तों pathan हमारे लिए पहेली नहीं है, pathan बन रही है, कंप्लीट हो रही है। और हाल फिलहाल में ही मैंने pathan को लेकर ये जानकारी आप लोगों को दी थी कि भैया इस फिल्म का काम एक बार फिर से किंग खान ने शुरू कर दिया। और हाल फिलहाल में किंग खान को लेकर ये जानकारी भी हम लोग के सामने आई थी कि भैया वो दबंग खान की फिल्म के सेट में भी देखे गए हैं, यानी कि, अ, टाइगर 3 में भी उनकी एंट्री होने वाली है, ऐसी खबरें हम लोग के सामने आई थी। लेकिन भैया इन खबरों से हटकर एक बहुत बड़ी खबर आई थी किंग खान को लेकर कि भैया उनकी आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि pathan का एक ग्लिम्स आज जारी किया जाएगा। और भाई इस ग्लिम्स को लेकर कई लोग मुझसे ये सवाल पूछ रहे थे कि भैया आप लगता है ना Shahrukh khan से बहुत नाराज़ रहते हैं, उनसे जुड़ा हुआ खबर हम लोगों को नहीं बताते हैं। तो भैया हम कैसे कहें कोई झूठा खबर आप लोगों से, हैं? तो भैया हमसे तो होता नहीं पता है, और कैसे अब झूठ बोल के हमको फ़ायदा हमको नहीं दिखता है, तो इसलिए हम नहीं बोले। और देखिए फाइनली आज वही हुआ, आया क्या कोनो ग्लिम्स। तो भाई अभी तक pathan को लेकर कोई अपडेट हमको नहीं मिल पाया था, जिस वजह से यह खबर मैं आप लोगों के सामने नहीं रख पाया था कि आज इस फिल्म का कोई ग्लिम्स आने वाला है। लेकिन भाई कुछ लोगों ने आप लोगों से कहा था, अब आप उन लोगों से जाइए सवाल पूछिए कि भाई कहाँ है pathan का वो लुक जिसकी चर्चा आप लोग कर रहे थे, हैं? तो भैया अंत में एक बार फिर से आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। और भाई आप इस वक्त देख रहे हो कि मैं एक छोटे से मकान में बैठा हूँ, ये मेरे गांव का मकान है और इस वक्त यहाँ काफ़ी ठंड है मेरे भाई, <clears throat> गला भी बैठा हुआ है। और जिस दिन मैं छपरा आया हूँ उसी दिन मुझे ठंड ने मार दिया है, यानी कि ठंड लग चुकी है मुझे, और इस वजह से मैं ज़्यादा वीडियो आप लोगों के सामने नहीं लेकर आ पा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से कुछ शुरुआत करने वाला हूँ मैं, और ठंड ने वाकई में भाई हिला दिया है। तो आप सभी को फिर से एक बार हैप्पी न्यू ईयर। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सरकार के बताए हुए दिशा निर्देशों का पालन करते हुए प्लीज़ अपने आप को और उसके साथ अपने परिवार को कोरोना मुक्त रखिए।